हेलो फ्रेंड्स बिल्कम बैक टू मैं चैनल नितूस कुकिंग हव और आज मैं बनाने जा रहे हूँ मसूर दाल और अर्बी की सब्जी जो की मिक्स करके मैं बनाऊंगी और यह काफी टेस्टी बनेगा अर्बी की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहां बें 500 ग्राम अर्वी ली है जिसे मैंने इसे 5-7 मिनद तक बॉयल किया है आप देखते होंगे कि इसको छीनना भी एक बहुत बरी फरशानी है और इसके इसे हातों में खुझली भी होती है कभी कभी इसलिए मैं इसको बॉयल कि के बाद यह इजली छील जाता है इस तरह से जैसे आलू छिलता है वैसे यह चील जाता है तो इस तरह से हम लोग अर्वी को छील लेंगे और जब तक अर्वी को छील रहे हैं हम लोग जब तक यहां पर मैंने यहां पर एक कफ मसूर का दाल लिया है इसे हमें पकाना है जैस चीलते इस तरह से कट किया है यह लंबा लंबा काटा है मैंने चार चार टुक्रों में और हमारा अभी कड़ाई भी गड़म हो चुका है इसे मैंने 4 तेवली स्पुन वाइल लिया है जोकी गड़म हो रहा है अभी हमारा तेल गड़म हो गया है मैं इसमें 1-1 तेवली स्पु मैं इसे डाल के अभी खोड़ा सा बूलूंगी एक मिनुट मैं यहां पे सर्टो तेल यूज़ कर रहे हूँ आप जो तेल यूज़ करते हूं वो यूज़ करे हूँ अभी एक मिनुट हो गया है और अभी हम लोग यह अर्वी जो है मैं इसको इसमें डालूंगी और ये डालके हमें इसे अच्छे से भूना है तो देखे फ्रेंट ये हमारी अर्बी भून चुकी है मैंने इसे लबस तीन चार मिनट भूना है और अभी होगा इसमें मसाला डालेंगे तो मसाला में मैं इसमें 1 टेबल इस्पून गार्लिक पेच डाल रहेंगो वन टेबल इस्पून लाल मिल्च पाउडर, हाफ टेबल इस्पून हल्दी पाउडर और वन एन हाफ टेबल इस्पून धनिया पाउडर, काली मिल्च पाउडर, हाफ तेश्पून और जीरा पाउडर, हाफ तेश्पून डमक स्वाधन उसार यह सब डाल के हमें इसे फिर अच्छे से इसे भूनना है जब तक कि हमारा मसाला डाउन न हो जाए तो यह देखे हमारा यह मसाला भून चुका है तो अभी हम लोग इसमें दाल एड़ करेंगे तो दाल मैंने यहां पर बताया था आपको यह मैंने बनाया है यह देखे इस तरह से बनाना है हमें जादा नहीं गला है एक सीटी लगा के मैंने इसे प्रेशर में रखा था तो मैं चाहूँ तो आप यह सबजी भी आप इसमें डाल सकते हो या इसमें डाल सिफ्ट कर सकते हो मैं इसे कुकड में ही शिफ्ट कर दे रही हूँ तो यह सब्जी मैंने यहां पे रखा है अभी हम लोग इसका भक्कन लगा पे कुकर में और इसे एक सीटी आने के पहले ही गैस बंद कर देंगे और इसे खोल देंगे तो अभी कुकर में सीटी लग चुकी है और हम लोग अभी ही इसका प्रिस्टी आप तो अभी यह सब्जी हो चुकी है और मैं इसमें हाग टेबली स्पून गड़म मसाला डाल रहे हैं यह डालने के बाद आप देखिए इसका कलर देखिए हमारी अर्भी गली भी नहीं है थोड़ा भी तो फ्रेंड्स हमारा यह अर्भी की सब्जी तयार है जो की काफी यमी दिख रहा है और आप टेस्ट में भी यमी ही होगा तो आप इसे जरूर ट्राइ करें चावल या रोटी के साथ बहुत ही अच्छा लगेगा आपको तो आपको मेरा यह रेसिपी पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले और मेरे अगले हर नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले थैंक्यू